तो आज मैं बनाने जा रही हूं कड़ी आज की रेसिपी कुछ यूणिक होने वाली है तो प्लीस आप लोग वीडियो को पूरा जरूर देखेगा आज मैं इस सबसे पहले हम पकोड़े बनाने के लिए बैटर बनाते हैं तो सबसे पहले हाँ पर मैंने लिया है बेसन चार चम यह तार चमर्च नाजनाय कोड़े वास मीडिन चास बसंच उटच असन चाया सबस्क्राइब अड़ाशाद के लिया है तो नहींदाओ लेकर अरगे यह जोग एक बना के घूल से प不知道 सब्सक्राइब साया क्टोटिता भी 10 मिनट हो गए तो डाल दूंगी इसमें थोड़ी सी दढ़ने के बाद में हम पूड़ी से फैंट लेंगे तो यहां पर कड़ी बनाने के लिए मैंने प्हांसो गराम द़ी दही को भी मैं छे तरी के से पहले फैट लोगी फिर यहां पर एक कटोरी लिया है मैं सुके मसालों में लिए है मैंने एक चम्मच हल्दी पावडर एक चम्मच धनिया पावडर और एक चम्मच मिर्श पावडर और एक चम्मच है ये अचार का मसाला कुटा हुआ तो इन सब को मैं डाल दूँगी और नमक मैं बाद में डालूँगी जब कड़ी में उबाला और यहां पर हमें एकदम से बिल्कुल स्मूथ गोल बनाना है ताकि हमारी कड़ी परफेक्ट बनकर तयार हो बेसन तो मैंने अच्छी तरीके से गोल लिया है चलिए बनाना सुरू करते हैं तो यहां पर सबसे पहले मैंने रख लिए कड़ाई और इसमें डाला है मैंने आधी पाचार के मसाले में छोंक लगाने से कड़ी की खुस्पुत दो गुना बढ़ जाती है और खाने में तो बहुत ही ज्यादा टेस्टी लगती है तो अभी मैं बेसन के गोल को भी डाल दूंगी और चमचा में साथ में चलाती रहोंगी और अभी मुझे पानी भी डालना है चमचा हमें कंटिनुई ऐसे चलाते रहना है ताकि हमारी जुदई वो खटे नहीं तो यहाँ पे कड़ी को तो मैंने छोंक दिया है जब तक कड़ी पकते है तब तक मैं बना लेती हूं पकोड़े तो आधी चमबर डाला है मैंने यहाँ पे नमक तो नमक को अच्छी तरीक से मिक्स करके अब चलिए पकोडे बनाना सुरू करते हैं आप चाहे हाथ से भी डाल सकते हैं और चाहे तो चमत से भी डाल सकते हैं वैसे हाथ से डालना बहुती आसान होता है और हाथ के बनेवे पकोडे खाने में तो अच्छे लगते हैं और देखने में भी अच्छे लगते कि यहां पे पकोड़ हमारे ची तरी के से फ़राई हो गए हैं तो मैं मैं अभी पकोड़ को निकाल लेती हूँ कड़ी में उबालाने के बाद 5-10 मिनट के लिए मैंने पकने दिया अब यहां पे मैं डालू जो कि मैंने पहले से ही काटके रखा था और यहां पे मैं डाल लहीं हूँ दो चम्मत चावल यह दोनों कड़ी में अपनी दो भूमी का न में पता चल जाएगा तो यहां पे देखी पकोड़ी भी मैने बना लिए हैं और अभी कड़ी में उबाल आ चुका है तो चलिए अभी बादी बने बारों माधे में भी आप पकोड़ी डाल देते हैं और चावल और आलू की भूमी गभी अभी आप लोगों को बताने है कि कड़ी को हम 10 मिनिट के लिए और पका लेंगे और गैस को हमें रखना है मीडियम तो चलिए जब तक हम बना लेते हैं अपना तड़का तो यहां पे तड़का पैन मैंने रख दिया है और डाला यहां पे आधी चोटी चमच तेल हमारा गरम हो गया है तो अभी डाल दूले हैं प्यarda निए रख धिया हिसा अशुप के नहीं लीज या चीए अ तो आप हमने लंबे-लंपे पीकिस तरीके से निक्स कर देंगें तो यहां पर कड़ी तो हमारी पक चुकी है अच्छी तरीके से और अभी तड़का लगाना भाकिLY है इसमें पूरी कड़ी बनने में लगी है यहाँ पर सीमील मिनट तो चलिए अभी आप लोगों को मैं बता देती हूं की बूमी तो यह आलू की भुमिकाय और चावल भी हमारे गल जाते हैं साथ में और आलू भी गल जाते हैं तो यह हमारा तड़का तो तड़का भी हमारा बन गया है चलिए हम डाल देते हैं कड़ी में तड़के की जो हमारी खुस्बू होती है वो सारी उड़ जाएगी और इसलिए हम कोई धकन ड़कन रखना है तो अभी देखे आप लोग तो कड़ी देखे कितनी अच्छी लग रही है और खाने में तो बहुती ज्यादा टेस्टी लगती है कड़ी और सभी की मन पसंद भी हो लोग ज्यादा तर कड़ी कोई खाना पसंद करते हैं कड़ी चावल तो आप लोगों को मेरा यह तरीका कैसा लगा है कड़ी बनाने का अच्छा लगा है तो कमेंट बोक्स में जरूर बताईएगा और अगर चैनल पे नहीं हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर की झाल